नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome to Magnet Brains, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. आप हमारे अपने स्कूल एग्जामिनेशन से लेकर बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं और हमसे गारंटी ले सकते हैं कि आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहेगा। टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड कि आप और हम मिलकर बढ़िया से मेहनत करेंगे पूरी निष्ठा के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ। ठीक है, ये दोनों फ्रेंड्स नहीं है किसी के, ये दोनों बेसिकली क्वालिटीज है जो हर इंसान में होनी चाहिए। ठीक है, आपकी मर्जी। चलिए coming back to studies, class 10th के हम लोग कर रहे हैं सारे चैप्टर्स का one shot revision and keeping the target कि हमें 30 मिनट के अंदर अंदर चैप्टर समझ में आना चाहिए। और आज हम रिवाइज करने वाले हैं एक बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर जिसका नाम है some applications of trigonometry. Chapter number 9 है ये Class 10th का मैथमेटिक्स का, और हम शुरू करने वाले हैं इसका सफर। इस चैप्टर को अच्छे से सॉल्व करने के लिए बेसिकली आपको सबसे पहले इसका जो पिछला चैप्टर है, चैप्टर नंबर 9, चैप्टर नंबर 8 माफ कीजिएगा, उसकी अच्छे से समझ होनी थी, जिसका नाम है ट्रिग्नोमेट्री। वहां पे अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो ये चैप्टर काफी आसान हो जाता है किसी भी व्यक्ति के लिए। चलिए तो शुरू करते हैं सफर। एक बहुत ही महान शायर ने कहा है कि कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। ठीक है, अब ये कहावत आपने, ये जो आपका शेर है ये आपने बहुत बार सुना है। इसका सिंपल सा मीनिंग है कि अगर हम प्रयास करेंगे तो दुनिया में सब कुछ अचीव कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको आसमान में पत्थर मारना है या किसी पेड़ पे पत्थर मार के फल गिराना है, उसमें पत्थर मारने से पहले जो कार्यक्रम होता है, जो एक्टिविटीज होती हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, और वो एक्टिविटीज होती हैं एम करना। ठीक है, और एम करने के लिए आपको किसका यूज़ करना पड़ेगा, अपनी आईज का। जब आप किसी चीज़ को देखते हैं, उसे एम करते हैं और फिर जब आप थ्रो करते हैं तो आपका थ्रो ज़्यादा सटीक होता है। इस बात की जानकारी आपको, आंख बंद करके मारोगे तो वो कहीं भी जाएगा, पर अगर जब आप किसी चीज़ को एम करते हैं तो आपका निशाना सटीक लगता है। और जब आप एम करते हैं, उस एम करने के ज़रा प्रोसेस को ज़रा समझना कि मान लीजिए ये आपका पेड़ है, इसके टॉप पे फल है, ठीक है, और यहां आप खड़े हैं जो आप एम करना चाह रहे हैं। आपके एम करने का प्रोसेस जो कि हमें पता नहीं चलता, स्प्लिट ऑफ सेकंड में होता है, पर वो होता क्या है कि सबसे पहले आपकी आंखें अपनी नॉर्मल आई लाइन को देखती रहती हैं, मतलब हम बिल्कुल सामने देखते हैं। और जब हमें किसी चीज को एम करना है तो हम अपने गर्दन यानी नेक और आईज का इस्तेमाल करके ऊपर की ओर देखते हैं और उस चीज को लक्ष्य की तरह साधते हैं। ठीक है, तो पहले हम यहां देख रहे हैं सामने, अब हम ऊपर देख रहे हैं। ठीक है, तो ये जो हम सामने देख रहे हैं इसे हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर नॉर्मल आई लाइन, और जो ऊपर देख रहे हैं हम किसी चीज का एम लगा रहे हैं उसे हम कहते हैं लाइन ऑफ साइट। तो ये जो चेंज ऑफ एंगल होता है, ये जो थीटा बनता है, इसे आप कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन।
जब आप किसी चीज को नीचे से ऊपर की ओर देखते हैं तब जो आपका एंगल बनता है उसे आप कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। ठीक है, एलिवेटर आपने देखी होगी, मॉल्स में होती है, दुकानों में होती है, जिससे आप नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं। सर हम तो ऊपर से नीचे आते हैं। मेरे प्रभु, मेरे कहने का तात्पर्य है उसका जो मूल सिद्धांत है वो यही है ना, नीचे से ऊपर लेके जाना, क्योंकि नीचे से ऊपर लेके जाना मुश्किल है, चढ़ना सीढ़ी बहुत बार मुश्किल हो जाता है लोगों के लिए, थक जाते हैं लोग। हालांकि वो नीचे भी लेके आता है, उस बात की मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो मेन एम है वो है नीचे से ऊपर लेके जाना, जो कि ज़्यादा मुश्किल कार्य होता है। ठीक है, तो नीचे से ऊपर जाने के लिए आप एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। जब आप किसी चीज़ को नॉर्मल आई लाइन से हट के मेहनत करके ऊपर की ओर अपनी गर्दन करके अपनी आंखों को करके किसी चीज़ को देखते हैं। अब यहाँ पे ये जो समीकरण बनता है कि आप चीज़ को देख रहे हैं, आपकी आंख देख रही है और आप जो पूरा समीकरण बना रहे हैं वो बनता है एक राइट ट्रायंगल। क्योंकि दुनिया की में कोई पेड़ हो, कोई बिल्डिंग हो, आमतौर पे यही माना जाता है कि वह धरती से एकदम सीधी मुद्रा में है, मतलब परपेंडिकुलर है। तो वहां बन जाता है एक राइट ट्रायंगल, और इस राइट ट्रायंगल की मदद से हम यहाँ पे अननोन चीजों के बारे में पता लगा सकते हैं। जैसे कि यदि मुझे पता लगाना है कि इस पेड़ की हाइट कितनी है, अब देखो मैं चढ़ के तो पेड़ की हाइट नाप नहीं सकता, हो सकता है पेड़ बहुत ऊंचा हो, ठीक है, लेकिन मैं ये पता लगा सकता हूं कि मैं जमीन पे कितना दूर हूं पेड़ से और मेरी आंखें क्या एंगल बना रही हैं। और इसके बाद मेरे ट्रिग्नोमेट्री के ज्ञान का इस्तेमाल करके, रेशियो का इस्तेमाल करके मैं पेड़ की हाइट निकाल सकता हूं। ठीक है, ये मेरा हो गया पेड़ से डिस्टेंस और ये मेरा ही हो गई पेड़ की हाइट। इसीलिए इस चैप्टर को बहुत लोग सामान्य भाषा में height and distance भी कहते हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस या तो किसी चीज की हाइट से संबंधित होते हैं या डिस्टेंस से संबंधित होते हैं। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है और कैसे उसको यूज किया जाता है। बस आपको डिस्टेंस पता होगा तो हाइट निकाल लोगे, हाइट पता होगा तो डिस्टेंस निकालोगे, अन्यथा इनके बीच में कोई और रिश्तेदारी दी होगी कि ये इसका डबल है, वो चौथाई है, इस तरीके से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। या फिर आपको ये भी करते हैं कई बार सवालों में कि एक साथ दो समीकरण दे देते हैं। उदाहरण के तौर पे जैसे फॉर एग्जाम्पल कि एक टावर है और एक बिल्डिंग है, आप यहां से देख रहे हैं तो इतना है, यहां से देख रहे हैं तो ऐसा समीकरण बन रहा है, बताइए किसकी हाइट कितनी है। कुछ चीजें दे दी जाएंगी, कुछ आपको पता लगानी होंगी, पर मूल कॉन्सेप्ट यही रहते हैं। और कॉन्सेप्ट समझने के साथ साथ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है डायग्राम ड्रॉ करना, वो भी सटीक तरीके से। तो जब भी आप इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन करें, हमेशा पहला अपना दो मिनट इस बात को दें कि मैं इस सवाल का डायग्राम सही बनाऊं, सारी चीजें ढंग से लिखूं, जो अननोन है उसको हाईलाइट करूं और उसके बाद फिर सॉल्व करूं ताकि मुझसे गलती ना हो जाए। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करवाया है हमने आपको। आप क्या कर सकते हैं, आप कर सकते हैं यहाँ पे हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक को फॉलो, जहां से आपको सारे क्वेश्चंस, प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ठीक है, पूरे एनसीईआरटी के भी और उसके अलावा सैंपल पेपर्स भी हमने सॉल्व कराए हैं। अब नेक्स्ट जो आता है वो ये है कि भैया हर बार हम जमीन पे नहीं रहेंगे, कभी ना कभी ऊपर भी उठेंगे, कभी ना कभी किसी बिल्डिंग की छत पे भी जाएंगे और हम छत पे खड़े होके नीचे की चीजों को देखेंगे, है कि नहीं। तो उस केस में एंगल बनाना जरूरी है जब आप ऊपर से नीचे की ओर देख रहे हैं। ठीक है, जब भी इंसान ऊपर से नीचे की ओर जाता है थोड़ा सा उदास होता है, डिप्रेस होता है, तो इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज होता है कनेक्ट करने के लिए खाली कि एंगल ऑफ डिप्रेशन, जब आप ऊपर से नीचे की ओर देख रहे हैं। अगर आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा तो इकोनॉमिक्स में भी द ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आता है हमारे शब्दावली में, जिसको हम कहते हैं 1930 में। डिप्रेशन का मतलब ही है डाउनफॉल, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे भी एंगल ऑफ डिप्रेशन है जहां पे आप ऊपर से नीचे की ओर देख रहे हैं। उदाहरण के तौर पे आप अपनी एक बिल्डिंग की छत पे खड़े हैं और बिल्कुल ठीक सामने के नज़ारे देख रहे हैं, ठीक है, तो ये आपकी हो गई हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर नॉर्मल आई लाइन। परंतु आपको तभी दिखा कि एक लाल रंग की चमचमाती कार आपकी बिल्डिंग की तरफ आ रही है। ये आपको कब दिखेगा, ये आपका ध्यान कब आकर्षित करेगी, जब आप अपनी गर्दन को और आंखों को नीचे की ओर देखने के लिए विवश करेंगे। तो ये आपकी लाइन ऑफ साइट बन गई जब आप ऊपर से नीचे की ओर देख रहे हैं, ठीक है। तो जो नॉर्मल आई लाइन से अब जो डिफरेंस आया, जो आपकी लाइन ऑफ साइट बनी, थीटा बना, उसको आप कहते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। पर ये सारी चीजें हवा में हो रही हैं, लेकिन इससे मैथमेटिकली कैलकुलेट करना असंभव हो जाएगा, इसीलिए इस एंगल ऑफ डिप्रेशन को हम यहां पे भी ले आते हैं, क्योंकि ये हो जाते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। और इसको फिर काफी लोग एंगल ऑफ ऑब्जर्वेशन के नाम से यूज करके हमारे जो अब ट्रायंगल बना है अंदर, जहां पे एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट होगी, एक नीचे का डिस्टेंस है जो कि गाड़ी का होगा या फिर किसी भी चीज का होगा बिल्डिंग के यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट से, तो इन दोनों का यूज करके हम सारे आंसर बताते हैं। Is this clear? Ji sir. तो एंगल ऑफ डिप्रेशन और एलिवेशन का डिफरेंस समझ में आया सबको? बिल्कुल सर, एलिवेशन नीचे से ऊपर, डिप्रेशन ऊपर से नीचे वाला देखने वाला एंगल। अब इसमें भी सवाल बहुत सारे बन जाते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक बहुत फेमस क्वेश्चन है लाइट हाउस वाले, जहां पे दो नाव हैं जो कि लाइट हाउस के या तो एक तरफ खड़े हैं या दोनों तरफ खड़े हैं, ठीक है, और फिर आपको चीजें पूछी जाती हैं। तो ये आपके दो इस तरीके से एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेंगे, एक नाव इस तरफ, एक नाव इस तरफ। एंगल्स आप लिखोगे पहले डिप्रेशन वाले, फिर ऑब्जर्वेशन वाले, और फिर क्या चीजों को कैलकुलेट करोगे। जितना अच्छा डायग्राम बनाओगे, जितना नीट एंड क्लीन डायग्राम को रखोगे, जितना सिंपल रखोगे, उतना बेहतर होगा। और इस सवाल की, इस पूरे चैप्टर की जो एक और इंपॉर्टेंट चीज है वो ये कि आप कितने बेहतर तरीके से सवाल को पढ़ते हैं, हर एक माइन्यूट डिटेल को, क्योंकि अगर आपने कोई भी एक सेंटेंस, कोई भी एक वर्ड मिस रीड कर लिया या आप रीड करना भूल गए तो पूरा डायग्राम अलग हो जाएगा, वैल्यूज अलग हो जाएंगी और कैलकुलेशंस आपकी गलत हो सकती हैं। तो मेरा आपसे निवेदन है, कृपया सवाल को अच्छे से पढ़ें, दो बार पढ़ें, समझे सवाल क्या बोल रहा है, उसके बाद फिर कैलकुलेशन स्टार्ट करें। जल्दबाजी में गलती नहीं करनी है, ठीक है। चलिए इसके साथ साथ आपका क्विक रिवीजन करा दूं मैं आपके सारे रेशियोज का, क्योंकि ये काफी ज्यादा यूज होते हैं। सबसे ज्यादा जो यूज होता है वो है टैन थीटा वाला, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है, एक जो दूसरा नाम है, घर का नाम है, वो है height and distance, वो हो जाते हैं एडजेसेंट और अपोजिट वाले, तो इसलिए टैन थीटा ज्यादा यूज होता है। उसके बाद जो अगला यूज होता है वो होता है कॉस कॉट थीटा, जो कि टैन का अपोजिट है, और उसके बाद फिर साइन और कॉस का नंबर आता है। इन दोनों को भी थोड़ा बहुत यूज किया जाता है रेयर केसेस में, ठीक है। ज्यादातर में तो टैन थीटा ही उपयोग में होता है, क्योंकि अपोजिट और एडजेसेंट का पूरा मामला बन जाता है, ठीक है। Tan theta is always opposite upon adjacent. Tan theta के साथ साथ टैन की सारी वैल्यूज भी याद कर लेना, आपको बहुत हेल्प करेगा। टैन जीरो इज कितना, तो sir tan zero is zero, tan thirty is one by root three, tan forty five is one, tan sixty is root three और tan ninety is not defined, ठीक है। ये सारी वैल्यूज याद रहेंगी। मूलतः tan thirty, tan forty five और tan sixty याद कर लोगे, one by root three, one और रूट थ्री, तो भी आपका काम बन जाएगा, ठीक है। I think यहाँ पे ये चैप्टर हमारा हो जाता है समाप्त। काफी अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया, सवाल आपको बता दिए। केस स्टडी वाला क्वेश्चन भी यहाँ से आ सकता है, क्योंकि हमारा हर क्वेश्चन जो एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगो का है वो लगभग एक केस स्टडी ही बन जाता है, तो उस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। लाइट हाउस वाले क्वेश्चन, शैडो वाले क्वेश्चन, उसके बाद फिर टावर और बिल्डिंग वाले क्वेश्चन, किसकी हाइट कितनी है, कौन किसको देख रहा है, कहाँ से देख रहा है, कौन फुट पे है, कौन टॉप को देख रहा है, कौन टॉप पे है और फुट को देख रहा है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। बिल्डिंग के ऊपर फ्लैग है तो भैया फ्लैग की हाइट निकालनी है, बिल्डिंग की हाइट दी हुई है। इस तरीके के सवाल भी आपको देखने को मिलते हैं। दो अलग अलग एंगल होंगे, एक फ्लैग के टॉप का, एक फ्लैग के बॉटम का, ठीक है। ऐसे ही कोई मूर्ति होगी जिसके लिए एक उन्होंने पेडेस्टल या प्लेटफॉर्म बनाया होगा, उससे रिलेटेड सवाल भी आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपको उतने बेहतर रिजल्ट्स मिलेंगे। क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करने हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल्स में प्लेलिस्ट में लिंक मिल जाएगी, वहाँ प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप हमारे सैम्पल पेपर्स ट्राई कर सकते हैं और हमारे एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन हमने सॉल्व कराए हैं वो भी आप सॉल्व करके अपनी प्रैक्टिस मजबूत कर सकते हैं। And with this we come to the end of our session. आप हमारे और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वेबसाइट और ऐप का भरपूर इस्तेमाल करें, क्योंकि वहां पे भी आपको सारा कंटेंट मिलता है, वो भी एक बेहतर क्लासिफाइड मैनर में। वहां से आप हमारी बुक्स और ई बुक्स को और नोट्स को भी प्रोक्योर कर सकते हैं। इन सब को प्रोक्योर करने के लिए एक और रास्ता है, वो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ लिंक, जिसको आप क्लिक करके हमारे हम तक पहुंच सकते हैं।
साथ में हमारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी फॉलो करके आप वहां से भी काफ़ी कुछ फन लर्न एक्टिविटीज़ के साथ तहत चीज़ें सीख सकते हैं, जैसे वन शॉट में वन मार्क पक्का वाली सीरीज, जहां पे आपको एक मिनट में पूरा एक क्वेश्चन कराया जाता है। हम लोग ने जब सफ़र शुरू किया था तो हम सीबीएसई इंग्लिश मीडियम कवर कर रहे थे, फिर हमने हिंदी मीडियम पढ़ाना शुरू किया, अलग-अलग स्टेट बोर्ड्स को कवर किया, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को कवर किया, क्योंकि हमारा सब एक ही लक्ष्य है कि हम भारत के हर बच्चे को हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करा सकें, वो भी किना बिना किसी फाइनेंशियल बर्डन के। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye, good day, see you soon. नमस्ते।